हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि matrix chain multiplication का जो प्रॉब्लम है उसका Top Down Approach कैसे लिख सकते हैं। यदि आपने इस सीरीज़ के पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं और यदि आप कंफर्टेबल नहीं हैं अभी आगे बढ़ने में, तो आप सबसे पहले उन वीडियोस को देख लीजिए जहां मैंने बताया है कि matrix chain multiplication का प्रॉब्लम है क्या और कैसे इसका सॉल्यूशन dynamic programming से निकाला जाता है। क्योंकि ये प्रॉब्लम ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स एग्जिबिट करती है जैसे ओवरलैपिंग सब प्रॉब्लम्स और ऑप्टिमल सब स्ट्रक्चर, इस वजह से इसका dynamic programming सॉल्यूशन लिखा जा सकता है। ओके, dynamic programming के सॉल्यूशन को लिखने के दो तरीके होते हैं। तो इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि Top Down Approach से कैसे सॉल्यूशन को लिखा जा सकता है। ओके, तो दोस्तों अज्यूम करते हुए कि आपने पिछले वीडियोस देख लिए हैं, हम आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ इस केस में मैं एक रिकरेंस डिफाइन करने वाला हूँ। ओके, तो रिकरेंस को डिफाइन करने से पहले जो हमारे पास इनपुट्स हैं उनको समझ लेते हैं। हमारे पास n matrices given है, A one, A two, A N. Okay, हमारे पास दो ऐसे यूजफुल फंक्शंस हैं, एक है are of आई और एक है सी ऑफ आई। यदि मैं इसको इंडेक्स आई देता हूँ, एक नंबर आई देता हूँ, आई की वैल्यू वन से लेकर एन तक कुछ भी हो सकती है, तो ये फंक्शन मुझे ए आई मैट्रिक्स की नंबर ऑफ रोज रिटर्न करेगा। ओके, और यदि मैं सी ऑफ आई को कॉल करता हूँ तो ये फंक्शन मुझे ए आई मैट्रिक्स की नंबर ऑफ कॉलम्स को रिटर्न करेगा। ओके दोस्तों, इसके बाद हम एक टू डी टेबल डिफाइन कर रहे हैं। ओके, इस टेबल को एक्सेस करने के लिए हमें दो इंडेक्स की वैल्यूज़ की ज़रूरत पड़ेगी, एक आई और एक जे। ठीक है, तो जब भी हम इसको आई और जे देंगे तो ये जो टेबल है ये हमको क्या रिटर्न करेगी, minimum number of multiplications required for multiplying these matrices. Okay, हमारे पास ये मैट्रिक्स चेन दी हुई है। ओके, और इसके बीच में कोई भी एक सब प्रॉब्लम जो होगी, ठीक है, जो मैट्रिक्स आई से स्टार्ट होगा और जो जे पे एंड होगा, तो ए आई से लेकर के ए जे तक ये जो छोटी सी सब चेन है इसको मल्टीप्लाई करने के लिए मिनिमम नंबर ऑफ मल्टीप्लिकेशंस कितने ज़रूरी होंगे वो इस टेबल में स्टोर्ड रहेंगे। ओके अब यदि आई की वैल्यू j के बराबर है, ठीक है, मतलब हम बात कर रहे हैं कि हमने सिर्फ एक मैट्रिक्स को सिलेक्ट किया हुआ, हमने आई की वैल्यू भी टू दे दी, जे की वैल्यू भी टू दे दी, तो उसका मतलब सिंपली ए टू हुआ। और एस एक सिंगल मैट्रिक्स के केस में कोई मल्टीप्लिकेशंस की ज़रूरत नहीं है, तो ये जो टेबल है ज़ीरो रिटर्न करेगी, इसकी वैल्यू ज़ीरो मिलेगी हमको। ओके, और यदि आई प्लस वन जे के बराबर है, ठीक है, फॉर एग्जांपल आई की वैल्यू हो गई वन, तो आई की वैल्यू वन हो गई, लेकिन जे की वैल्यू टू है, तो आई प्लस वन जे के बराबर हुआ, आई में एक प्लस किया तो हमको जे मिल गया, ठीक है, वन में वन प्लस किया तो टू मिल गया। तो ये जो चीज़ है ये किसको रेफर कर रही है, ए वन ए टू को रेफर कर रही है। तो अब ए वन और ए टू को मल्टीप्लाई करने के लिए हमें जो मिनिमम नंबर ऑफ मल्टीप्लिकेशंस चाहिए वो सिंपली यही केस होगा। ओके, क्योंकि यदि ए आई ए जे लिखा हुआ है, ठीक है, तो ए आई में कितनी रोज होंगी, आर ऑफ आई, और कितने कॉलम्स होंगे, सी ऑफ आई, और ए जे जो है इसमें कितनी रोज होंगी, आर ऑफ जे, और कितने कॉलम्स होंगे, सी ऑफ जे। अब क्योंकि इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो ये वाली जो वैल्यू है ये इसके इक्वल होगी। ओके, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के लिए जो मल्टीप्लिकेशंस चाहिए और या जो मिनिमम नंबर ऑफ मल्टीप्लिकेशंस चाहिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कोई मिनिमम का कॉन्सेप्ट वैसे एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है, तो जितने नंबर ऑफ मल्टीप्लिकेशंस चाहिए वही इसका मिनिमम नंबर ऑफ मल्टीप्लिकेशंस भी होगा। तो क्योंकि ये दोनों वैल्यू सेम है इसलिए हमने यहाँ क्या लिखा, R of I multiplied by C of I multiplied by C of J, इतने मल्टीप्लिकेशंस लगेंगे इन दोनों मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करने में। ओके, इनिशियली जब हम इम्प्लीमेंटेशन करते हैं तो उसके पहले इस टेबल को सारी वैल्यूज जो है इसकी माइनस वन से सेट करेंगे। मतलब आप आई और जे की कोई भी वैल्यू इसको इनपुट में दोगे ये माइनस वन ही रिटर्न करेगा। ओके, ये कोई ज़ीरो रिटर्न नहीं करेगा, कोई पॉजिटिव वैल्यू अभी रिटर्न नहीं करेगा, क्योंकि शुरुआत में इसका यूज़ नहीं हुआ है। धीरे धीरे जैसे जैसे कोड अपना काम करेगा इसकी वैल्यूज रीसेट होती जाएंगी, ठीक है, और तब ये काम करने लगेगा। लेकिन शुरुआत में इनिशियली इसकी सारी वैल्यूज क्या होंगी, माइनस वन से सेट रहेंगी। ओके, तो फ्रेंड्स एक छोटा सा एग्जाम्पल हम देख रहे हैं। एग्जाम्पल से मतलब ये आइडिया लेने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे सब प्रॉब्लम्स आगे बढ़ती जाएंगी ताकि हम रिकरेंस को समझ सकें। तो जैसे हमारे पास चार मैट्राइसेस हैं, ठीक है, तो इनके कितने केसेस बनेंगे? तीन केसेस बनेंगे, ठीक है। और फिर हमको क्या करना है, इन तीनों में से जिसका जो मिनिमम होगा, ठीक है, वही सिलेक्ट होगा। इन तीनों में से जिसका जो मिनिमम होगा वो वाला पार्ट, वाली डायरेक्शन सिलेक्ट हो जाएगी, ठीक है। इसके अंदर तो एक केस ये वाला हो गया, ठीक है, और एक केस ये वाला हो गया, ठीक है। सिमिलरली इसके लिए भी ऐसे ही दो केसेस बनेंगे, और ये जो दो केसेस हैं ये तो बेसिक केसेस हैं, ओके। तो जितनी लंबी चेन होगी उतना लंबा ट्री, उतना गहरा ट्री, लंबा से लंबे से मतलब उतने केसेस हमको हॉरिजॉन्टली भी दिखेंगे और उतनी गहराई हमको नीचे वर्टिकली दिखेगी, ओके। तो इसी चीज़ को इम्प्लीमेंट करना है कि हमें हर एक पॉसिबिलिटी को देखना है और उसका मिनिमम कंप्यूट करना है, और जो अंदर सब प्रॉब्लम है वो फर्दर स्प्लिट होगी। तो जब हम रिकरेंस लिखेंगे तो रिकरेंस में क्या होगा कि ये तो बड़ी प्रॉब्लम है, ओके, और ये जो है एक छोटी प्रॉब्लम है, लेकिन है बड़ी प्रॉब्लम जैसी, बस इसका साइज छोटा है। तो जो काम इसके लिए किया वो काम इसके लिए भी होगा, ठीक है, क्योंकि इस प्रॉब्लम में ऑप्टिमल सब स्ट्रक्चर की प्रॉपर्टी होल्ड करती है, ठीक है, कि इसका जो ऑप्टिमल सॉल्यूशन है उसके लिए ये केसेस हुए, अब इसका भी ऑप्टिमल ही निकालना पड़ेगा, ओके। तो वो रिकरेंस जो हम बनाएंगे उसमें हम इसके लिए कॉल करेंगे तो ये सारे इंस्टेंसेस, ये सारे केसेस के लिए भी वो रिकरेंस खुद को फिर से कॉल करेगा छोटे वर्जन के लिए, ठीक है। और रिकरेंस में हम ओवरलैपिंग सब प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन रिकरेंस में शो नहीं करेंगे, वो हम कोड में शो करेंगे। रिकरेंस में सिर्फ हम एक स्ट्रक्चर को डिफाइन करेंगे, ओके। तो दोस्तों यदि ये बेसिक चीज़ें आपको समझ में आ गई हैं तो अब जो मेन फंक्शन है या जो रिकरेंस है वो कैसा दिखेगा। तो रिकरेंस को कॉल करने के लिए या रिकरेंस का इनपुट, स्टार्टिंग इनपुट जो भी हो, लेकिन इन जनरल इनपुट में आई और जे जाएगा, ठीक है। जब इनपुट में आई और जे गया तो एक लूप एग्जीक्यूट होगा।
अब जब ये लूप एग्जीक्यूट होगा तो x की वैल्यू i से लेकर के j minus one तक इसको एग्जीक्यूट करना है, ठीक है। तो जब x की एक वैल्यू सेलेक्ट हुई, ठीक है, तो जो लेफ्ट वाली जो सब प्रॉब्लम है, ओके, उसके लिए इसको कॉल किया, प्लस जो राइट वाली सब प्रॉब्लम है उसके लिए इसको कॉल किया, और क्योंकि ये भी एक छोटी चेन है मैट्रिसेस की, तो यहाँ से जो भी रिजल्टेंट मैट्रिक्स बनेगा वो m1 बनेगा, यहाँ से जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स बनेगा वो m2 बनेगा, और m1 और m2 को मल्टीप्लाई करने के लिए जितने ऑपरेशंस लगेंगे वो यहाँ पर से कंप्यूट होंगे। ओके ओके, तो इसको समझने के लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल यहाँ देख लेते हैं। तो जैसे इनपुट में ये n मैट्रिसेस की चेन हमारे पास है, ठीक है। अब ये जो रिकरेंस है, जब इसको कॉल करेंगे तो इसको कॉल करना है, जैसे इस शुरुआत जो होगी उसमें i की वैल्यू वन देंगे और j की वैल्यू n देंगे, क्योंकि जो मैट्राइसेस की चेन है a one, a two, a three, a n तक की है, तो i की वैल्यू वन जाएगी और j की वैल्यू n जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से जब ये मेन फंक्शन कॉल हुआ, शुरुआत हुई प्रॉब्लम के सॉल्यूशन की, तो ये लूप एग्जीक्यूट होगा x i से लेकर के j minus one तक। अब क्योंकि i की वैल्यू वन है और j की वैल्यू n है, तो ये लूप वन से लेकर के n minus one तक एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। तो जब x की वैल्यू वन होगी, ओके, इसको यहाँ पर लिखते हैं, जब x की वैल्यू वन होगी तो क्या कॉल होगा, one comma one plus S of two comma n plus यहाँ से जो मैट्रिक्स बनेगा वो एम वन, यहाँ से जो मैट्रिक्स बनेगा एम टू, तो एम वन और एम टू को मल्टीप्लाई करने के लिए जो मैट्रिसेस के मल्टी जो जो मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशंस लगेंगे वो नंबर पी यहाँ पर आ जाएगा। ओके, उसी तरीके से x की वैल्यू वन, ओके, x की वैल्यू टू होगी, ठीक है। जब x की वैल्यू थ्री होगी तो ये चीज़ कैसी दिखाई देगी, कुछ ऐसी दिखाई देगी, x की वैल्यू थ्री। ओके, जब x की वैल्यू थ्री है तो s of one comma three होगा plus s of four comma n होगा, ठीक है। तो यहाँ से जो मैट्रिक्स बना कोई एम वन मैट्रिक्स बनेगा, ठीक है, और यहाँ से जो मैट्रिक्स बना वो एम टू मैट्रिक्स बनेगा, ठीक है। अब यदि इस चीज़ को देखें तो ये क्या है, A one A two A three है, ठीक है, और ये क्या है, ए फोर से लेकर ए एन तक है। अब इनको जब मल्टीप्लाई, इन, इनका मल्टीप्लिकेशन जब हो जाएगा तो जो मैट्रिक्स बनेगा उसका ऑर्डर क्या रहेगा, R one multiplied by C of three, ठीक है, ये उसका ऑर्डर रहेगा। और जब ये मैट्रिसेस मल्टीप्लाई हो जाएंगे, जो नया मैट्रिक्स एम टू बनेगा उसका ऑर्डर क्या होगा, R of four multiplied by C of N, ठीक है। मल्टीप्लाइड बाय बोल रहा हूँ मतलब ये ऑर्डर है, ओके, कोई मल्टीप्लिकेशन नहीं कर रहे हैं यहाँ पर। और ये number C of three R of four के इक्वल होगा, ठीक है। तो अब ये जो मैट्रिक्स बना है और ये जो मैट्रिक्स बना है, यहाँ से एम वन और यहाँ से एम टू, एम वन और एम टू को मल्टीप्लाई करने के लिए जो ऑपरेशंस लगेंगे वो R of one multiplied by C of three, ठीक है, multiplied by C of N, जो कि यहाँ से लिया, ठीक है। और यदि आई और जे के टर्म्स में देखें तो ये are of आई के इक्वल है, ये सी ऑफ एक्स के इक्वल है और ये सी ऑफ जे के इक्वल है, ओके। तो ये चीज़ कहाँ से आई, इसको एक्सप्लेन करने के लिए एक छोटा सा मैंने ये बीच का एग्जाम्पल लिया, लूप के बीच का, ताकि आपको ये वाला पार्ट क्लियर हो सके। आप इसको वर्कआउट करके देखोगे तो आप इजीली समझ जाओगे कि ये चीज़ आखिर कैसे आ रही है, ओके। तो दोस्तों यही है इस प्रॉब्लम के लिए रिकरेंस, ओके। तो दोस्तों अब इस रिकरेंस को कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे ताकि हमारे पास top down dynamic programming solution तैयार हो जाए, जहाँ पर इस रिकरेंस का इम्प्लीमेंटेशन होगा। साथ ही साथ ये जो टेबल है, जब भी कोई सब प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हमारे पास आएगा हम उसको इसमें स्टोर करते जाएंगे, ताकि जब भी भविष्य में उसकी ज़रूरत लगेगी यहाँ से लुकअप कर लिया जाए, ठीक है, उसको बार-बार कंप्यूट नहीं करना पड़े। तो इस टेबल के थ्रू हम ओवरलैपिंग सब प्रॉब्लम्स की जो प्रॉब्लम है उसका फ़ायदा उठा पाएंगे, एक ही बार सॉल्व करेंगे एक ही सब प्रॉब्लम को, ओके। तो दोस्तों ये फंक्शन है जिसके थ्रू हम Top Down Approach को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, ओके। किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आप इस फंक्शन को इम्प्लीमेंट कीजिए, ओके। तो शुरुआत होती है फंक्शन के नाम से, उसको एस, एस नाम दिया हुआ है, ठीक है, नाम कोई भी दे दो। इनपुट में आई और जे, जैसा कि हमने रिकरेंस में देखा था, आई और जे हमने दो पैरामीटर्स दिए थे रिकरेंस में, ओके, वही यहाँ पर भी दिए हैं। अब यदि आई और जे दोनों सेम है, ठीक है, तो आप क्या करो, इस टेबल की इस इंडेक्स पर और इस इंडेक्स पर वैल्यू को ज़ीरो सेट कर दो और ज़ीरो को रिटर्न कर दो। ध्यान रखो, जब ये फंक्शन कॉल हुआ है उसके पहले ये जो टेबल है इसकी हर वैल्यू माइनस वन से इनिशियलाइज की हुई है, ठीक है। अब जैसे फंक्शन कॉल किया तो एक कंडीशन हम कौन सी चेक कर रहे हैं कि क्या आई और जे दोनों बराबर हैं क्या। यदि बराबर हैं तो इस टेबल पे इन दोनों इंडेक्सेस पर वैल्यू को ज़ीरो सेट कर दो और ज़ीरो रिटर्न कर दो, ओके। दूसरा केस, जब i plus one जे के बराबर है, ओके, तब आप क्या करो, इस टेबल में ये वाली वैल्यू जो है इसको कंप्यूट करके स्टोर कर लो। जैसा कि हमने यहाँ देखा था कि ये जो टेबल है, ठीक है, वैसे तो इसकी सारी वैल्यू क्या माइनस वन सेट है, ठीक है, इसको क्या रिटर्न करना चाहिए, ज़ीरो रिटर्न करना चाहिए यदि आई और जे दोनों बराबर हैं, और यदि आई प्लस वन जे के बराबर है तो ये चीज़ रिटर्न करना चाहिए, इसको मैंने यहाँ पर समझाया, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, क्योंकि ये वैल्यू जो है तो वो चीज़ यहाँ कंप्यूट की, डीपी में स्टोर किया और इस वैल्यू को, डीपी वाली वैल्यू को रिटर्न कर दिया, ठीक है। दोस्तों इस कोड में एक छोटी सी मिस्टेक मैंने की है, उसको मैं यहाँ पर सही करना चाहूँगा। ये जो दोनों कंडीशंस हैं, ये दोनों कंडीशंस आपको समझ में आ गई होंगी। जो लुकअप वाली कंडीशन है वो यहाँ पर है, ठीक है, क्योंकि ये टेबल इनिशियली नेगेटिव वैल्यू से इनिशियलाइज की हुई है, ठीक है, तो इसको चेक करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। यदि इसकी वैल्यू ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ी है तो आप सीधे इसको रिटर्न करा दो, कोई और ऑपरेशन परफॉर्म करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि ज़ीरो या ज़ीरो से वैल्यू बड़ी है मतलब जो सब प्रॉब्लम है ऑलरेडी सॉल्व हो गई है और उसकी वैल्यू यहाँ पर स्टोर की जा चुकी है, तो सीधे आप उसको रिटर्न कर दो। यदि वैल्यू नेगेटिव वन है तब आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत है और उस सब प्रॉब्लम को सॉल्व करके उस टेबल में उसकी वैल्यू को स्टोर करने की ज़रूरत है, ओके। तो एक छोटी सी गलती जो मैंने की, ये जो इफ़ वाला जो पार्ट है इसको यहाँ ना रखते हुए इसको टॉप पर रखना पड़ेगा, ओके। यदि आपने इस कोड को देखकर एक गलती आइडेंटिफाई पहले ही कर ली थी तो ये बहुत अच्छा काम किया आपने। फ्रेंड्स, इस कंडीशन को मैं ऊपर ले आया हूँ और यहाँ से इस कंडीशन को काट देते हैं, ओके। और ये जो इफ़ है इसका एल्स पार्ट फिर यहाँ से एग्जीक्यूट होगा।
ओके, अब यदि इस एल्स पार्ट को देखें तो ये एल्स पार्ट जो मेन रिकरेंस है उसको इम्प्लीमेंट कर रहा है। X की हर वैल्यू के लिए वो इस चीज़ को कंप्यूट करेगा, इस चीज़ को कंप्यूट करेगा और फिर इस चीज़ को टोटल करके x की हर वैल्यू के लिए जितनी भी वैल्यूज आएंगी उनमें से जो मिनिमम वैल्यू होगी उसको इस वैल्यू को असाइन कर देगा। ओके, तो यदि हम इस रिकरेंस को देखें तो एक इम्प्लीमेंटेशन के हिसाब से हमने एक मिनिमम वैल्यू वेरिएबल लिया हुआ है, इसकी वैल्यू हमने इनफाइनाइट सेट कर दी है, बड़ी हाई वैल्यू सेट कर दी है। X की हर वैल्यू के लिए from i to j minus one, जैसा कि रिकरेंस में दिखाया है, min value is equal to minimum of, ठीक है, ये जो मिन वैल्यू है इसका कॉमा ये जो क्वांटिटी है जो कि रिकरेंस में लिखी हुई है, इस पूरी क्वांटिटी का जो वैल्यू आएगा उसमें से और इस मिन वैल्यू में से जो मिनिमम वैल्यू होगी वो वापस इस मिन वैल्यू को असाइन हो जाएगी। ओके, जब ये पूरा लूप एग्जीक्यूट हो जाएगा तो ये जो डीपी है आई कॉमा जे के स्थान पर इसको मिन वैल्यू असाइन हो जाएगी, ठीक है, और मिन वैल्यू को ये रिटर्न कर देगा। ठीक है, तो इस तरीके से ये जो रिकरेंस है ये इम्प्लीमेंट होता है दोस्तों। और ये जो टेक्निक हमने यहाँ पर लगाई है, यहाँ पर हम चेक कर रहे हैं, ठीक है, ये जो एक लुकअप टेबल है हमारी, यहाँ हम चेक कर रहे हैं कि क्या हमारी सब प्रॉब्लम ऑलरेडी सॉल्व है क्या। यदि ऑलरेडी सॉल्व है तो ऑलरेडी कंप्यूटेड सॉल्यूशन हम क्या कर दें, रिटर्न कर दें। लेकिन यदि ऐसा नहीं है तो जहाँ जहाँ पर भी हमको सॉल्व करने की ज़रूरत पड़ रही है हम उसको क्या कर रहे हैं, उस टेबल को अपडेट कर रहे हैं, यहाँ अपडेट कर रहे हैं, यहाँ अपडेट कर रहे हैं, और नीचे हमने सॉल्व किया तो यहाँ पर हमने अपडेट किया। ओके, और दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि इस रिकरेंस को कैसे स्टार्ट करेंगे, तो i की वैल्यू वन देनी है और j की वैल्यू n देनी है। तो हम इस फंक्शन को कैसे कॉल करेंगे, s of one comma n को कॉल करके। ठीक है, जैसे इसको कॉल करेंगे तो हमें हमारा जो फाइनल आंसर है वो मिल जाएगा। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मुझे पूरा विश्वास है कि इस वीडियो के थ्रू आपको ये समझ में आया होगा कि Top Down Approach को इस प्रॉब्लम के लिए कैसे इम्प्लीमेंट करना है। यदि आपको डाउट है तो आप शुरू से इस सीरीज़ के सारे वीडियोस को अच्छे से देखिए ताकि आप फॉलो कर सकें इस वीडियो को प्रॉपरली और आगे आने वाले अन्य वीडियोस को भी। दोस्तों इस इम्प्लीमेंटेशन में हम minimum number of multiplication operations को कंप्यूट कर रहे हैं। आपके लिए कुछ एक्सरसाइजेस हैं। एक एक्सरसाइज तो ये रहेगी कि क्या आप इस कोड को इस तरह से मॉडिफाई करोगे कि आप ये भी बता पाओ कि कौन सा ऑर्डर रखने पर ये मिनिमम नंबर ऑफ मल्टीप्लिकेशंस मिल रहे हैं। ठीक है, पहले किसको मल्टीप्लाई करें फिर उसके बाद किसको मल्टीप्लाई करें, वो जो ब्रैकेट्स का ऑर्डर है, ठीक है, फॉर एग्जांपल इस तरीके से हम यदि ब्रैकेट्स के फॉर्म में बता सके कि पहले ए टू ए थ्री को करो, फिर जो रिजल्ट आएगा उसको ए वन से करो। यदि ये ऑर्डरिंग भी बता सकें तो ये भी हमारे लिए हेल्पफुल होगा। और दो, दोस्तों दूसरी एक्सरसाइज ये है कि क्या इस कोड को और बेटर कर सकते हो क्या आप? इस टॉप डाउन इम्प्लीमेंटेशन वाले कोड को क्या और अच्छे से लिखा जा सकता है? ओके, तो ये दो एक्सरसाइजेस सॉल्व कीजिए। आगे आने वाले वीडियोस को भी देखिएगा ताकि ये प्रॉब्लम अच्छी तरह से क्लियर हो जाए। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए। कई सारे वीडियोस चैनल पर मौजूद हैं और कई सारे वीडियोस और आने वाले हैं, तो आप उनको देखते रहिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स में अपना फीडबैक लिखिए और सीखते रहिए। धन्यवाद।